भारतीय टीम के युवा पेसर खलील अहमद ने अभी तक अपने करियर में शानदार प्रदर्शन दिखाया है। आपको बता दें कि हाल ही में आईसीसी ने मंगलवार को आधिकारिक चेतावनी जारी की है। ICC match referee Chris Broad ने खलील को खिलाड़ियों और स्पोर्ट्स स्टाफ के लिए कोड ऑफ कंडक्ट के लेवल 1 का उल्लंघन दोषी माना गया है। आपको बता दें कि आईसीसी की ओर से जारी बयान के मुताबिक खलील ने अपनी गलती को स्वीकार कर दिया है। बता दें कि खलील ने वेस्टइंडीज़ के खिलाफ मुंबई में खेले गए चौथे वनडे में केवल 13 रन देकर 3 झटके दिए थे। वहीं दूसरी ओर इस मैच में भारत के रोहित शर्मा और अंबाती रायडू के शतक की बदौलत मैच में 5 विकेट के नुकसान पर 377 का बड़ा लक्ष्य खड़ा कर दिया था, जिसके बाद वेस्टइंडीज़ टीम 153 पर ऑल आउट हो गई और भारत ये मैच बड़ी ही आसानी से जीत गई। दरअसल आपको बता दें कि खलील अहमद के साथ 14वें ओवर में ये वाकया हुआ था, जब left arm pacer Khaleel West Indies के मार्लोन सैमुअल्स को आउट करने के बाद उनकी तरफ आक्रमण अंदाज में मुड़े। मैदान पर मौजूद अंपायर इरफान गोल्ड और अनिल चौधरी ने इसे सही एक्शन नहीं माना, जिसके बाद खलील को आधिकारिक तौर पर चेतावनी जारी करी गई और एक डिमेरिट अंक दिया गया। बता दें कि खलील ने कोड ऑफ कंडक्ट के आर्टिकल 2.5 का उल्लंघन किया है। खलील अहमद ने अपनी गलती को स्वीकार कर लिया है, जिसके बाद आधिकारिक सुनवाई की जरूरत नहीं पड़ेगी। Next9sports desk से गौरव की रिपोर्ट।